हलो गुड इमिंग फ्रेंट्स वेलकम टो आर चैनल कोमर्स क्लासेज बाई सुमित दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर कोमर्स के विद्यार्थेगों मैं बताना चाहूंगा आपका इंतजार हुआ खतम आपका जो टाइम टेबल है वह जारी हो चुका है तो टाइम टेबल योग मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आपकी किस डेट को और कौन सी एक्जाम है तो सबसे पहले देखिए आपकी चार मार्च को एक्जाम सुरू है, बारवी कोमर्स के विद्यारतियों में बता रहा हूँ, चार मार्च को आपको अंग्रेजी का पेपर है, उसके बाद में आपका नो मार्च को एकाउंटेंसी का पेपर है, यानि कि लेखा सास्तर का पेपर है, उसके बाद में आपकी 500 पेपर हैं वो मार्च महीने में फिनिस हो जाएंगे बस आपको अब डेढ़ महीने की जबरदस्त तैयारी करनी है और एकाउंटेंस ही अगर आपको पढ़नी है तो मेरे चेनल पर 12th क्लास की पार्टनर्शिप और 12th क्लास की जो कंपनी की बुक है उसके दोनो 20-22 वीडियो बनाई गई है वो आप देख लीजिए उनमें सारे आपके कॉंसेप्ट है वगेरा है वो क्लिर हो जाएंगे पार्टनर्शिप और कंपनी बुक के तो इसी चेनल पर आप विजिट कर सकते हैं इस चेनल पर आप विजिट कीजिए प्ले लिस्ट वाले उप्शन पर क्लिक कीजिए और नीचे जब आप उस लिस्ट के अंदर जाएंगे तो साथवे या आठवे नमबर की जो लिस्ट होगी उसके अंदर लिखा पड़ा है क्लास बारा पार्टनर्शिप, क्लास बारा कंपनी तो उन फोल्डर्स पे आप क्लिक करके अपनी वीडियोज वगेरा देख सकते हैं सारी वीडियोज उसके अंदर रिकोड़ेड वीडियोज है आप वो वीडियोज देखें आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं एक चीज़ और बता दूँ आपको पार्टनर्शिप की जो बुक है उसके अंदर केवल आपके चार चेप्टर है जो फर्स्ट चेप्टर है वो एलाप करेशंस तावला वो हटा दिया गया बोर्ड ने तो केवल उसके अंदर चार चेप्टर है कंपनी की बुक है उसके अंदर आपके पहला चेप्टर सेकेंड चेप्टर और थर्ड चेप्टर है फोर्थ वाला चेप्टर आपके बुक में से हटा दिया गया है उसके बाद में फाइब नमबर वाला चेप्टर और सिक्स नमबर वाला चेप्टर यह हैं टोटल 5 चेप्टर तो आपकी कंपनी बुक में है और 4 चेप्टर आपके सांजेदारी यानि की पार्टनर्शिप बुक में है तो यह आपको 9 चेप्टर है वो अच्छे से तयार करने है एकाउंटेंसी में और आपका जो पेपर है पेटन है वो 80C नंबर का होगा 80C नंबर के पांचों पेपर होंगे आपके एकाउंटेंसी पढ़ना जाते हैं तो मेरे चैनल पर मैंने आपको प्रोसेसिंग बता दिया है आप वहां से जाकर पढ़ सकते हैं और अन्य सब्जेक्ट भी आप तयार कीजिए और आप अपने एक्जाम में सफल होगे